ये आगाश्वानी है आदिम कुहा वाँ वाँ देखो ये बंदर कैसा बाजा बजा रहा है मम्मी मम्मी जल दी आओ अरे ओ बंदर के बच्चे बजाना क्यों बंद कर दिया अच्छा तुम मोटर पहुंचड़ेगा नहीं अच्छा ले में बाजा बजाता हूं अच्छा है नहीं अच्छा जैजा पीट दूँगा मेरा बाजा खराब कहता है अरे काड़ेगा मम्मी अभी मम्मी से कहता हूं मम्मी मम्मी जल दिया ओ ये बंदर मुझे काड़ रहा है मम्मी बच्छा आधिम गुहा आज प्रस्थु थे श्री सुदर्शन चोपड़ा की मूल कृति पर आधारित ये रेडियो नाटक रेडियो नाटी रुपांतरकार ही मुद्राराक्षस तो सुनिए ये नाटक आधिम गुहा अफ़ो ये कुटे कितना शोर करते है तुम कुछ सोच रही तिरे नो नहीं तो नहीं कुछ भी नहीं क्यों लगा तुम कुछ आजीब खामोशी इक्तियार किये हो सामने नावल लिये बैठे हो लेकिन जहां तक मैं समझता हूँ तुमने पड़ा तो कुछ भी नहीं हां बात यह है कि ये कुटे शोर खासा ही मचा रही है पता नहीं बंसी दादा का है मानेंगे नहीं हरी बेकार परेशान हो रहे हैं बड़ी जबरदस्त लड़ाई हो रही है पपु का है दूसरे कमरे में है खेल रहा है तुम रेल लाए हो वो उसे पसंद आ गई है उसी से खेल रहा है रेनु मैंने अक्सर देखा है जब कभी तुम इस तरह कुट्टों की आवाज सुनती हो अन्मनी हो जाती हो बात क्या है कुछ भी नहीं बत्ती जला दो हरी अंधेरा मैसूस हो रहा है अंधेरा अंधेरा अभी कहा हो रहा है देखो अब रोश्नी हो गई या नहीं तुमने बताया निरेनू बात क्या है क्यों पूछते हो हरी मत पूछो तकलीफ होती है उस दिन अजेत मत पूछो हरी बहुत उल्चन होती है अपने पहले पती देव की यादाने लगती है हरी बस करो चलो छोड़ो तुम्हारा मन नहीं दुखाना चाहता था नहीं हरी मगर मगर यह सच है जब भी कुत्तों के लड़ने की आवाज सुनाई देती है मैं सच हरी कहना नहीं चाहिए अगर मुझे हमेशा लगता रहा है जैसे अजित के अंदर एक पशू था जो यका यक पाहर आ जाता था कभी कभी शेट अप आई से शेट अप क्या आई से शेट अप और चीखो इतना चीखो कि महले बड़ोस वाले फीर लगा लें जरा अच्छा तमाशा रहेगा तुम्हें तुम्हें ये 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 तुम्हे मुझे नहीं मिल रही गाली, गाली से ज्यादा कुछ मतलब डंडा, छुरा हाँ, काश मैं इतना जाहिल होता के वो भी करता मैं सोच रही हूँ कुछ जरूरत से ज्यादा ही बढ़ते जा रहे हो यानि तुम मुझे सिखाओगी मेरी सीमा क्या है अपनी सीमाई जानता कौन नहीं शजब आखिर तुम चाहते क्या हूँ मैं क्या चाहता हूँ मैं जानना चाहता हूँ कि तुम क्या चाहती हूँ मैं मैं सिर्फ इस घर में शांती चाहती हूँ और शांती नहीं रह सकती तो कोई फैसला करना चाहते हो तंग आ गई हूँ तुम्हारे रोज के चखड़ों से तुम तंग आ गई हो? हाँ हद हो गई आखिर आखिर कोई फैसला क्यों नहीं कर लेती फैसला? मैं करूँ फैसला मुझे करना होता तो तुम से शादी के बाद ही कर लिया होता फैसला लेकिन खेर अगर कुछ नहीं हो सकता तो बेहतर है हम लोग अलग हो जाएं क्या? हाँ, अलग हो जाएं मतलब तलाख? हाँ, तलाख टाइवोर्स टी आई वी ओ आर सी ई डाइवोर्स डी आई वी ओ आर सी येस डी आई वी ओ आर सी डी आई वी ओ आर सी डाइवोर्स छोड़ो रेनो नाहक सोचते हो आप तो पपू उपना रहा हो अके लिए पपू? हाँ, वी ओब रहा होगा जरूर, जाब देखा तुम कहां जा रहे हो? कही नहीं, थोड़ा बाहर टेहलूँगा अरे, ये कोई टेहलने का वक्त है? टेहलने का वक्त तो नहीं है, मगर और क्या कर सकता हूँ देखो पपू उपरा होगा व्यंग कर रहे हो? क्या हुआ? कुछ नहीं हरी मैं समझ रही हूँ ऐसा नहीं के मैं समझती नहीं मगर करूं क्या? क्या मतलब? मैं समझती हूँ आखिर तुम भी पुरुश हो किसी ओरत से शादी उसकी शकल देखने के लिए तो नहीं की जाती मगर मैं क्या करूं? तुम ही बताओ पपू अजित से अलग होने के बाद पपू मुझसे और ज़्यादा निकरता मैसूस करना जाता है पहले ही मुझसे बहुत अटैश्ट था अब तो और ज्यादा हो गया है पहले तो अखसर अलग सो जाता था अब तो जीह गरता है वह तो मैं समझ दहू रहे नूं वह ठीक है 11 बच्च कहा पपु अभी खेली रहा है वैसे नजाने क्या बात है इसे नीन भी कामाती है ममी, ममी, ममी हम बोलो बैठे, क्या कह रहे थे बैटे, बोलो अरे डैडी पूछ रहे है, जवाब तून ना बैटे बोलो पपू, क्या कह रहे थे? वो जो डेडी ने टेडी बियर दिया है ना वो मुझसे लडाई करता है तुम्चे लडाई करता है अभी बताता हूँ छाले को अभी पीटता हूँ डिख्षू, डिख्षू, डिख्षू मज़ा आ गया ने बेटे को और माले तुम उस्से तुद्ला कर क्यों बोलते हो अब समझदार हो गया है अच्छे, बड़ा हो गया है सब समझता है सब? सब क्या? हुश पपू, बेटे, इधर आओ सुनो, अब तुम बड़े हो गया हूँ ना हाँ, अब मैं बड़ा हो गया हूँ स्कूल भी तो जाता हूँ हुश सब बेटे, बच्चे बड़े हो जाते हैं तो ममी के पास नहीं सोते क्यों? अलग पिस्तर पर सोते हैं ममी के साथ तो छोटे बच्चे सोते हैं अब मैं छोटा नहीं हूँ ना? हाँ, अब तो तुम बड़े हो गया हो नहीं, मैं अभी छोटा ही हूँ अरे? मैं अभी छोटा हूँ अरे, सुनो तो मैं अलग नहीं सोंगा मैं तुमारे पास सोंगा जाओ, मैं तुम से नहीं बोलूगी तुम गंदे बच्चे हो गंदे बच्चे ऐसी जित करते हैं तुम गंदे बच्चे हो, गंदे बच्चों को स्कूल में मैडम भी प्यार नहीं करती, तुम गंदे बच्चे हो, नहीं, शाबाश, फिर ममी के पास होने की जित्तो नहीं करोगे, बोलो बेटे, अच्छे बच्चे ममी का कहना मानते हैं, अलक्स हो जाओगे ना, मुझे बेटे में करती, बोलो, हाँ, शाबाश पेटे, अच्छे बच्चे होना तो, आओ, देखो तुम्हारा कैसा प्यारा प्यारा बिस्तर लगा देती हूं, अरे वाँ, पपु बेटे का कमरा तो हमसे भी बढ़िया है, ठेरो ठेरो, ये चादर बिचा देती, ये लो, लेट ज मुन्ना राजा सो जाए, पपु बेटा सो जाए, राजा बेटा सो जाए, अब मैं सो जाओंगा, तुम जाओ, ये शाबाश, गुट नाट, गुट नाट कौन है, पपु, अले पपु, क्या है बेटे, ये ही तो कहता हूं, उसे नींद ही नहीं आती प्यास लगी है मम्मी, ओहो, तो वहीं तो है जगर ग्लास लेलो, ओफो, तोड़ दिया, जज तोड़ दिया, ओओ, छोड़ो ना, आप खुद सोजाएगा, तूट गया, तूट जाने तूट मेरी गुडिया रानी, आचा, मेरे पास आजा, मम्मी पापा ने अलग सुला दिया, अकेले डर लगता है, आचा, मेरे पास आजा, मैं अपने पास सुला लेता हूं क्या बात है गुडिया रानी, नी नहीं आ रहे, कहानी सुनोगी, अच्छा, ले मैं कहानी सुनाता हूं, एक राजकुमारी थी नहीं, कहानी नहीं सुनोंगी, कहानी नहीं सुनेगी, फिर सब लोग सोके हैं न? चलो चुपचाप निकल चले जंगल की तरफ हारी ये तो बहुत अच्छी बात है चल चुपचाप निकल चले यहां से जंगल की तरफ मज़ा आ जाएगा श्श्श चुपचाप अहा, मज़ा आ गया मज़ा आ गया, कैसे हरा भरा जंगल है पपुराजा, गुरिया के साथ कहां चले बतक चाची, हम जंगल में घूमने जा रहे हैं बतक चाची, हम जंगल में खूम रहे हैं काका, काका पपुराजा, पास्चिम की तरफ मत जाना उधर देव रहता है देव? बतक चाची, हम उधर नहीं जाएंगे बतक चाची, मैं उधर नहीं जाओंगी मगर गुडिया हरानी मैंने देव का भी नहीं देखा जरा देखे तो ना बाबा ना, देव खा जाता है धर्थ, दूर से देखेंगे फिर आ जाएंगे चल, चल ना चलो मुझे टर लग रहा है अरे धर, टरने की क्या बात है चल, पपू, वो देखो, वो हाँ, अरे देव है मापरे, कितना दरावना है पपू भागो, देव ने हमें देख लिया भागो, जल्दी, भागो, भागो जल्दी, बत्याँ मामी, मामी, बत्याँ अब पपू का बुखार कैसा है? वैसा ही है दवा देदी थी? हाँ, बहुत डर के अथा शायद अभी तो बड़ी मुश्किल से सोया है रेनो, तुमसे पूछा बिना मैंने काम कर दिया है क्या? अजित को फोन कर दिया है क्यों? मैंने सुचा पपू ने देखकर शायद बेहतर महसूस करें मैंने इसलिए कहा के अजित ना आए तो बुरा लगेगा नहीं आएगा बस अब आते ही होंगे तुम भी अपने प्रथम प्यार से मिल लेना शायद आगे कैसी हो? कैसी देख रही हूँ तुम कैसे हो? कैसा देख रहा हूं पपू कैसा है? बुखार हो गया है अभी अभी सोया है तुम ही याद कर रहा था हाँ हरीनाग जी ने फोन पर बताया बुखार तो काफी तेस है दवा? हाँ डॉक्टर देख कर गया है दवा दी थी उसके बाद ही सोया है लगता है इसका मन नहीं लगा मैं चाय लाती हूँ ने उसकी क्या जरूरत है? आपको अक्सर याद करता है अच्छा सोचा था आते वक्त कुछ खिलोने लेता होंगा मगर जद्धी महीं आ गया अ.. अ.. अरे पफू पफू बेटी पफू बेटी देखो तो कौन आया है डैडी डैडी पेरा बेटा बस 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 डैडी अब आप अब तुम्हाँ जाना नहीं जाएंगे बेटे नहीं जाएंगे बस तुम अपनी तभी ठीक कर लो फिर लेक चलेंगे लेक नहीं नहीं वहाँ नहीं अचा वहाँ नहीं बस बाजार चलेंगे बाजार लेक नहीं बाजार बाजार सो गया बड़ा तेज बुखार है सुनिये मैं थोड़ी देर के इजाज़त चाहता हूँ क्यों? बस ज़रा सी देर पप्पू के लिए कुछ खिलोने ले आउँ मन नहीं मानता मगर चाहे आकर पियूंगा प्लीज, ट्राइ टू अंडरस्टेंड मी ऐसे ही आ गया अच्छा नहीं लग रहा बस अभी आया अरे कहां गया जीद? मैं तो रोग रहा था बोले थोड़े से खिलोने लिया हूँ पपू के लिए खिलोने? तुम्हे मना करना चाहिए था मना किया था माने ही नहीं एकदम चल पड़े बोले पांच मिनट में आ रहा हूँ इसकी जरूरत ही क्या थी? अब होगा भी आई रहा हूँगे तो एक काम ही कर दो तब तक सामने से चीज ले आओ घर में है नहीं सैन्विचेज भी बना दूँगे सैन्विचेज? चला ले आदो तुम कंबल ओड़कर बैठो ना खासी सर्दी हो गई है नहीं, ठेक है पपू तो अब आराम से सू जाता है उसे अलग सोने की आदत नहीं है हाँ, दर जाता था दर क्या? क्या पढ़ रहे हो इतनी देर से? ऐसे ही सुनो, वो सुर्णा थी ना जानते हो ना उसको वही जो म्यूजिक सीखती थी उसने मास्टर से शादी कर ली कोर्ट में शादी की और हनीमून के लिए बंबई गई है माबाप ने बहुत शोर मचाया सुना है, सुर्णा का बाप बंबई जा रहा है अपने भाईयों के साथ हो सकता उसे जबर्दस्ती ले आए वैसे लड़की सुन्दर है मास्टर भी बुरा नहीं अगर बाप ने उन्हें खोज लिया तो खासा उधम होगा क्या पढ़ रहे हो? ऐसे ही ऐसे ही क्या? नौबल पढ़ रहे हो? मैं इतनी देर से बर्बर किये जा रही हूँ सुन तो रहा हूँ खाक सुन रहे हो पिछले कई महिनों से देख रही हूँ क्या? क्या को हूँ? घर का वातावरन ही अजीब हो गया है देखते हूँ तुम आते हो तो बस या अखबार पढ़ते रह जाते हो या कोई किताब पढ़ना खराब बात या फिर गुमसुम बैठे रह जाते हो तो क्या करूँ? क्या करूँ? ठीकी है हम लोगों को अब एक दूसरे से पूछना होगा क्या हम लोग आपस में कोई बात भी नहीं कर सकते? क्यों नहीं? फिर ऐसी अटूट खामोशी क्यों रहती है? तुम भी तो खामोश रहती हो मैं? मैं बात करूँ तो तुम बाते करोगे क्यों नहीं? हाँ जी हाँ जी क्या? तो इधर आओ किताब रगतो पपू सो रहा है कहीं जग जाए ओ अच्छा मैं इसे उधर सुला देती हूँ सुनम नहीं नहीं रहने तो नहीं क्या सो तो गया है ठेरो में सुला कराई पपू पपू का आओ च्छुप तेरे ममी डाडी सुन लेंगे अरे गुढिया तु? हाँ पपू चल बाहर खेले बाहर? कहां? जग्दल में बड़ा मजा आएगा हाँ बड़ा मजा आएगा चल च्छुप जाब बाहर निकल चले हाँ पक्पु गुडिया कहां चले जंगल में घुमने बड़ा मज़ा आता है बतक चाची पच्चिम की तरफ मत जाना उधर देव रहता है अच्छा चाची अच्छा चाची अगा देख गुडिया कितना सुनदर हीरन अगा देख पपु नना सब खर्गोश बड़ा मज़ा आया आगा जोड़ा जिल की तरफ चले उसमें सुनदर सुनदर कमल खिले हैं आप पुपु छील की तरफ चले उसमें सुन्दे सुन्दे अरे नहीं उथर तो तेव है अरे भाग गुडिया भाग गुडिया भाग बचाओ पपु बचाओ बचाओ मामी बचाओ मामी मामी बचाओ मम्मी, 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 पफू, पफू बेटे, क्या हुआ मेरे बेटे को, पफू, मम्मी, कुछ नहीं, बच, बच, दरू मत, बच, मम्मी, बच, रेनो, इसे अपने पाच उलाल, एम सुरी हरी, अब पता नहीं, बस, नहीं रेनो, इसकी जरूरत नहीं, मैं समझ क्या हूँ, खलती हमारी है, वो यूग नहीं रहा, हरी, हाँ रेनो, वो यूग नहीं है, जब आदमी आदिम काल की गुफाओं में रहता था और, नहीं रेनो, नहीं, अब उस गुफा में हम वापस नहीं लोट सकते, पपू क ले लो, वो हमारे पास ही सोएगा, आओ पपू, आओ आदिम कुफा, अभ्याप, श्री सुदर्शन चोपडा की मूल कृति पर आधारित, ये रेडियो नाटक सुन रहे थे, रेडियो रूपांतरकार और निर्देशक थे, मुद्राराक्षस, और सहायक, कृष्ण कुमार नरुला और सुदर्शन कुमार, भाग लेने वाले कलाकार थे, सरुश्री शाम अरोडा, रामावतार शर्मा, मंजु मैनी, दीपा पांडे मीना विल्यम्स और अभिनव चत्रवेदी, ये कारिक्रम केंद्री ये नाटक एकांग्ष द्वारा आकाश्वानी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया